यूपी के amroha के didoli थाने में एक लड़की पहुंचती है, police में शिकायत दर्ज करवाती है। शिकायत किसी ऐसे वैसे का नहीं, अपने जीजा के खिलाफ ही वो police में शिकायत दर्ज करवाती है। इस मामले को बताएं इससे पहले आपको ले चलते हैं तीन साल पहले। नमस्कार, आप देख रहे हैं Crime Tak, मैं हूं ashwinisingh। noida की रहने वाली एक लड़की amroha के didoli थाना क्षेत्र के अंतर्गत रहने वाले एक लड़के को दिल दे बैठती है। शुरुआत में इनकी दोस्ती होती है, देखते ही देखते इनकी दोस्ती जल्दी ही प्यार में तब्दील हो जाती है, जिसके बाद ये दोनों प्यार का इजहार करते हैं। दोनों एक दूसरे को प्यार के बारे में बताते हैं, अपने अपने प्यार के बारे में, जिसके बाद दोनों शादी की बात करने लगते हैं। अब शादी के लिए दोनों तैयार रहते हैं, जिसके बाद वो अपने अपने परिवार को खुल परिवार को बताते हैं कि हम एक दूसरे से प्यार करते हैं, हम शादी करना चाहते हैं। जिसके बाद दोनों की फैमिली राजी हो जाती है और खुशी-खुशी इनकी शादी भी करवा दी जाती है। ये बात थी साल 2020 की। साल 2020 के ठीक मतलब तीन साल बाद ये घटना सामने आई है, ये वारदात सामने आई है, जिसमें साली जो है वो अपने police थाने पहुंचती है और अपने ही जीजा के खिलाफ शिकायत दर्ज करवा देती है। वही जीजा जिसकी शादी साल 2020 में उसकी बड़ी बहन के साथ हुई रहती है। दरअसल शादी के शुरुआत में तो सब कुछ अच्छा चलते रहता है, लेकिन देखते ही देखते इनके बीच में दूरियां भी आने लगती है, वाद विवाद होने लगते हैं, लेकिन फिर भी घरेलू झगड़ा जल्दी ही शांत कर लिया जाता था। इसी बीच amroha के जो लड़का होता है वो बोलता है अपनी पत्नी को कि यहाँ पे गुजारा बसर करना इजी नहीं है, इसकी वजह से चलो हम noida चलते हैं तुम्हारे मम्मी पापा के पास। अब लड़की के घर वालों में लड़की के माता पिता होते हैं, उसकी एक छोटी बहन होती है और ये लोग किराए के मकान लेकर noida में रहते हैं, अपने ज़िंदगी का गुजर बसर कर रहे थे। इसी बीच बड़ी लड़की जो होती है अपने पति के साथ noida के इसी मकान में आकर रहने लगती है। यहाँ पर वो लड़का नौकरी करने लगता है, मजदूर रहता है, ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं होता और वो मजदूरी करने लगता है। आ, इनका परिवार अच्छे से चलते रहता है, खुशहाल होता है, लेकिन इसी बीच लगभग चार महीने से जब वो अपने ससुराल में रहता था तो इसी बीच इसकी साली जो होती है, छोटी घर की बेटी होती है, उससे उसके जीजा का संबंध नज़दीकियाँ आने लगती है। ये दोनों आपस में अच्छे दोस्त हो जाते हैं और साली तो होती है, जीजा साली का रिश्ता भी ऐसे माना जाता है, हंसी मजाक का होता है, लेकिन इन दोनों का रिश्ता उससे बढ़कर था और दोनों के बीच कुछ ऐसे संबंध बन गए थे जिसे लेकर वो लड़की ने police में शिकायत दर्ज कराई। दरअसल होता यूं है कि लड़की जो होती है यानी साली अपने जीजा को दिल दे बैठती है और जीजा भी कहीं ना कहीं इस सब में शामिल होते हैं, यानी जीजा और साली अपने ही पत, अपने ही पत्नी को बिना बताए एक ही घर में ये दोनों रहते हैं और उसी घर में संबंध भी बनाते हैं, जिसे लेकर उसकी बहन को भनक तक नहीं होती, परिवार के और लोगों को भनक नहीं होती कि जीजा और साली में उस घर में चल क्या रहा है। लगभग चार महीने तक सब कुछ ऐसे ढका ढका चलते रहता है, नाक के भीतर सब कुछ होते रहता है, लेकिन घर में किसी को खबर नहीं लगती। लेकिन इसी बीच जो साली होती है अपने जीजा पर लगातार दबाव बनाती है कि मुझे तुमसे शादी करनी है।
इसके बाद जीजा उसे समझाता है कि मैं तुम्हारे बड़ी बहन का पति हूँ और ऐसा मुमकिन नहीं है, मैं शादी नहीं कर सकता। वहीं लड़की की माने यानी साली की माने तो वो पुलिस में जब शिकायत दर्ज करवाई तो उसने कहा कि जीजा लगातार उस पर दबाव डालते थे, प्रेशर करते थे, जिसकी वजह से वो संबंध बनाती थी उनके साथ। इसके साथ ही जीजा ने उसे एश्योर किया था कि वो उससे शादी करेंगे, उसकी बहन को तलाक देंगे, जिसके बाद वो साली उसकी साली से शादी कर लेंगे। इसी को लेकर साली भी बहकावे में आ जाती है और वो अपने जीजा के साथ संबंध बना लेती है। लेकिन जब लगातार साली एक ओर से अपने जीजा पर दबाव बनाती है कि मुझे तुमसे शादी करनी है, तो वो वो दबाव झेल नहीं पाता और वो अपनी फौरन अपनी पत्नी को लेकर अपने गांव amroha चला जाता है। जैसे ही जीजा और दीदी amroha चले जाते हैं तो दूसरी ओर से साली लगातार अकेले ये सब तनाव में आ जाती है और वो उसे कुछ नहीं सोचता। वो फौरन didoli पुलिस थाने पहुंच जाती है और पुलिस में शिकायत दर्ज करवाती है कि उसके अपने जीजा ने उसके साथ शारीरिक संबंध बनाए हैं। इतना ही नहीं, बहकावे में आकर उससे दबाव डालते थे कि मैं तुमसे शादी करूंगा, जिसे लेकर वो मान जाती थी और उसके साथ संबंध बनाने को राजी हो जाती थी। इसके साथ ही लड़की ने बताया कि उसके पेट में उसका उसके जीजा का बच्चा पल रहा है, जिसे लेकर पुलिस को मामले की गंभीरता समझ में आती है और फौरन पुलिस फ़ोन करके उनको amroha में इनके घर पे खबर देती है कि ऐसा ऐसा मामला है, आप फौरन पुलिस थाने पहुंच जाए। खबर सुनते ही जीजा और उसकी दीदी पुलिस थाने पहुंच जाते हैं। वहां से उसकी ससुराल वालों को भी खबर हो जाती है, जिससे साली के जो माँ माँ बाप हैं वो भी पहुंच जाते हैं और लगातार समझाया बुझाया जाता है कि ये गलत है, ये रिश्ता संभव नहीं है। लेकिन लड़की एक नहीं सुनती, यानी साली अपने ही बहन जो होती है, उसकी बड़ी बहन उसके पति पर डोरे डालती है और वो राज़ी नहीं होती, मानती नहीं कि मैं उसे छोड़ूंगी, यानी अपने जी जीजा को वो बोलती है कि मुझे इनसे ही शादी करनी है। जिसके बाद बह, दोनों बहनों ने बहनों में भी वहाँ कहाँ सुनी होती है, नोकझोंक होती है, लेकिन बड़ी बहन अपनी छोटी बहन को समझाती है कि ये गलत है, ऐसा नहीं हो सकता। लेकिन फिर भी छोटी बहन पे भूत सवार होता है, वो एक नहीं मानती। वो कहती है अगर शादी करूंगी तो इसी जीजा के साथ ही करूंगी, वरना मैं नहीं करूंगी। तमाम तरह के सब लोग समझाते हैं, लेकिन लड़की नहीं मानती, जिसकी वजह से पुलिस ने डिसीजन लिया कि ये दोनों को समझाया जाए। परिवार को बुलाया गया, परिवार दोनों सहमति से ये बात डिसाइड करते हैं कि ठीक है, साली को ही जीजा के साथ रहने दिया जाए। इसके बाद वहाँ से फ़ौरन उन पूरे परिवार को वहाँ से पुलिस और अपने घर जाने के लिए कह देती है। दरअसल 24 नवंबर को साली ने पुलिस के पास शिकायत दर्ज करवाई थी, जिसमें पुलिस ने उसे समझाया बुझाया, जिसके बाद साली को उसके जीजा के साथ ही भेज दिया गया, क्योंकि साली ने कहा था उसके पेट में उसके जीजा का बच्चा पल रहा है, जिसकी वजह से यह डिसीजन लिया गया और साली अपने जीजा के साथ उसके घर चली जाती है।